तो हाँ भाई, कैसे हो सब? सब बढ़िया सबके जीवन में? कुशल मंगल हो ना? अब भाई साहब ये आखिरी hormone ABSCICIS ACID, अच्छा ये, ये तो सबको पता है क्या स्ट्रेस कंडीशन में निकलता है सर। अब स्ट्रेस सर, हम में स्ट्रेस या प्लांट में? अबे प्लांट में भी स्ट्रेस होता है। कैसे होता है सर? हम में तो फिर भी मान लिया कि भाई रिजल्ट आ रहा है तो स्ट्रेस हो गया, या फिर वो, अ, पीटीएम है स्कूल में, पेरेंट्स टीचर मीटिंग है तो स्ट्रेस हो गया। इसमें कैसे सर स्ट्रेस हो जाएगा प्लांट में? अरे होता भाई, क्यों नहीं होता? ऐसा तो ना कि जीवन में तुम्हारे दुखी हैं, सबके जीवन में दुख होते हैं, प्लांट के जीवन में भी दुख है, तो ए-, इसमें कौन काम आता है? ABSCICIS ACID. अब देखो दोनों चीज़ों को मेंटेन करना, खुशी को भी दुख को भी, उसके लिए क्या है, hormones हैं, हमारी बॉडी में भी हैं, ऐसे ही प्लांट्स की बॉडी में भी हैं। तो ABSCICIS ACID कौन सा hormone होता था? इनहिबिटरी hormone. इनहिबिटरी सबसे पहला भाई, और स्ट्रेस hormone. स्ट्रेस वाली कंडीशन जब होगी प्लांट को समझ नहीं आएगा क्या करना है जीवन में। हाँ, सब गाली <laughs> सब जैसे अपने साथ नहीं होता कि कुछ भी हो गया तो सब लोग चिढ़ा रहे हैं या ये जो भी कर रहे हैं, तो वैसे ही इन प्लांट्स में भी होता है। तो इसकी डिस्कवरी किसने करी थी ना? इसकी डिस्कवरी हुई थी मिड 1960 में और इंडिपेंडेंटली हो गई थी। इसमें कोई कोई साइंटिस्ट वाइंटिस्ट का चक्कर नहीं है, क्योंकि इतने सारे तो अपन ने याद कर लिए साइंटिस्ट ही, ऑक्सिन का, जिब्रेलिक का, साइटोकाइनिन का, ये सब कितने तो याद करें, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं। मिड नाइनटीन सिक्सटीज़ में इंडिपेंडेंटली डिस्कवर हो गया था और तीन केमिकल्स बेसिकली चीकू डिस्कवर हुए थे। अच्छा, तीन केमिकल इंडिपेंडेंटली, तीन केमिकल डिस्कवर हुए थे। उन केमिकल्स का तुम नाम याद रखना बस। कौन से हैं भैया वो केमिकल? इनहिबिटर बी, how, एब्सिसन सेकंड और डॉर्मेन। अच्छा, अब ये इनके नाम से ही पूरा तुम खेल समझ जाओगे। देखो इनहिबिटर मतलब भैया ऐसा hormone जो इनहिबिट करे, ठीक है, कब करेगा? स्ट्रेस की कंडीशन में। और एब्सिशन मतलब पत्तियों को भैया गिर रही तो गिर जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, फिर डॉर्मेन मतलब ऐसा जो सीड की डोरमेंसी को रखे। ऐसा जी हमें ऐसा पता, सही बताएँ कसम से, सीड डोरमेंसी का फंडा समझ में नहीं आता। प्लांट किंगडम में पढ़ा था कि नहीं पढ़ा? वहाँ पर भी मैंने बताया सीड डोरमेंसी के बारे में। अब सुनो, सीड डोरमेंसी मतलब कुछ नहीं होता। तुम्हारे घर पे कोई भी सीड रखी है या फिर तुम गेहूँ की सीड, गेहूँ ले आए, गेहूँ की सीड ले आए, ऐसा तो है नहीं कि वो कंटेनर में रखे रखे ही ग्रो हो जाती हैं। तो उस समय वो ग्रो नहीं हो रही तो वो कौन से hormone के कंट्रोल में है? ABSCICIS ACID. जैसे ही तुम उसको पानी में डालते हो या मिट्टी में डालते हो वो ग्रो करना स्टार्ट करती है, उससे रेडिकल प्लूम्यूल्स निकलते हैं, शूट बनता है, रूट बनती है। अच्छा, तो उस समय क्या हुआ? ABSCICIS ACID खत्म, टाटा बाय बाय। जैसे ही पानी में गया उसकी जर्म पोर से पानी अंदर जाएगा, न्यूट्रिशन फिर से स्टार्ट होगा, ग्रोथ होगी, और ये ऑक्सिन, जिब्रेलिक एसिड, ये सब क्या करेंगे? सीड डोरमेंसी को तोड़ेंगे। तुमसे एक पता सवाल पूछता है, क्या पूछता है कि ऐसा चीकू कौन सा hormone है जो वो सीड डोरमेंसी को तोड़ता है? तो याद रखना जिब्रेलिक एसिड होता है। सर अभी पीछे अपन एथाइलिन पढ़ा था, वो भी तो होता है, बिल्कुल होता है। वो किसमें होता था एथाइलिन? पीनट में। याद आ रहा है, मैंने बोला था सीड डोरमेंसी तोड़ता है पीनट में और बड डोरमेंसी तोड़ता है पोटैटो ट्यूबर में। पिछले, पिछले ही वीडियो में अपन ने देखा है एथाइलिन को, ठीक। अब चलो इसमें तीन भैया ये इंडिपेंडेंट केमिकल्स वो हो गए थे सर, मतलब वो डिस्कवर, ठीक है।
और फिर कुछ समय बाद इनको नाम दिया गया क्या? ABSCISSIC ACID. ठीक है, ABSCISSIC ACID. Site of synthesis बताओ। साइट ऑफ सिंथेसिस भैया अभी तो बोला सीड, सीड में मिलेगा। और अब देखो ये स्ट्रेस वाला hormone है। स्ट्रेस मतलब भैया पानी अगर उड़ रहा होगा गार्ड सेल्स के थ्रू तो उसको रोकना है, तो वहाँ पे भी हमें कौन मिलता है? ABSCISSIC ACID. तो गार्ड सेल्स पे जो होती है ना क्लोरोप्लास्ट में गार्ड सेल्स, अरे कुछ याद आ रहा है कि नहीं गार्ड सेल्स? हाँ सर, वो स्टोमेटा खोलना बंद होना, हाँ वही वही वही। तो गार्ड सेल्स में हमें कौन सा hormone मिलता है? ABSCISSIC ACID. ठीक, तुमसे वो स्टेटमेंट वाले सवाल में जब पूछेगा ना, बोल देगा कि गार्ड सेल्स में कौन सा hormone मिलता है, तो वहाँ मूड मत खोजाने लगना, याद रखना कौन है? ABSCISSIC ACID. अच्छा, ये किसका प्रीकर्सर होता था? प्रीकर्सर वो बीच वाली प्रोसेस, हाँ मतलब ये किससे होते हुए, मतलब जैसे अपन को ABSCISSIC ACID बनाना है तो वो किससे होते हुए बनेगा? कैरोटेनॉइड से। तो कैरोटेनॉइड डेरिवेटिव कौन है? ABSCISSIC ACID. अरे क्लियर है कि नहीं? हाँ ठीक। अब बात आती है चीकू इसके रोल की। तो चार ही रोल हैं, ज़्यादा परेशान नहीं होना इसमें। स्ट्रेस वाला hormone है ना, हाँ। <laughs> अच्छा अच्छा, तुमसे एक मैं सवाल पूछता हूँ कि ह्यूमंस में भी स्ट्रेस hormone होता है? बिल्कुल होता है। कौन सा होता है? लगाओ दिमाग जोर पे, मतलब जो, जो लगाओ थोड़ा दिमाग पे। आपने किडनी पढ़ी होगी सर, पढ़ी तो बहुत कुछ है। किडनी को अपन टोपी पहना देते हैं, बिल्कुल पहनाते हैं। अरे कुछ याद आ रहा है? एड्रिनल मेडुला, कॉर्टेक्स। हाँ सर, वो कॉर्टेक्स में तीन लेयर होती थी, जोना ग्लोमेरुलोसा, फेसिकुलेटा और जोना रेटिकुलरिस। हाँ सर होती तो थी। तो वहाँ से जो मिडिल लेयर है वहाँ से कौन निकलता था? कॉर्टिसोल। कुछ याद आया सर? याद तो आ रहा है। कॉर्टिसोल क्या होता था? Stress hormone. Stress hormone ये इम्यूनिटी को क्या कर देगा? कम। भैया ह्यूमन भी पढ़ लो थोड़ी, प्लांट प्लांट ही मत पढ़ो। ये कहाँ पढ़ते हैं भाई साहब जी? कोई कोई होगा कि ये कौन से चैप्टर का है गुरुदेव? <laughs> अरे यार ये तुम पढ़ोगे वो अपना hormone वाले में, आखिरी चैप्टर में तो ये सब पूरा मिलेगा। अच्छा, किडनी के ऊपर टोपी पहनाओ, फिर उसमें कॉर्टिसोल मिडिल लेयर से कौन सा स्ट्रेस hormone निकलता है? कॉर्टिसोल। कुछ याद आया? ठीक, पढ़ना, रिवीजन कर लेना अभी जाके। ठीक, चलो अब जो अपन किसकी बात कर रहे थे? ABSCISSIC ACID की। चीकू इसके रोल की बात कर रहे हैं। ये बेसिकली क्या है? जनरल इनहिबिटर है। अच्छा, प्लांट की ग्रोथ हो रही है तो उसको रोकेगा। क्यों रोकना है भैया? इनहिबिट करेगा ना कि भाई स्ट्रेस, जैसे मान लो स्ट्रेस का कंडीशन है, खुद तुम्हारे पास खुद के पास फूड खाना पानी नहीं है और तुम खुद की ग्रोथ करे जा रहे हो, तो मतलब है क्या उसका? कोई मतलब नहीं। उस समय तुम्हें बचना है ताकि तुम भविष्य में उसका यूज़ कर सको। ऐसे ही प्लांट में होता है। तो ये इनहिबिट करेगा किसको? मेटाबॉलिज्म को। अब भैया मेटाबॉलिज्म का होता है ये तो बताओ। अरे यार किसी भी चीज़ को ग्रोथ करनी है तो वो मेटाबोलाइज मेटाबॉलिज्म करेगा ताकि वो अपने में क्या हो, फूड को जोड़े। अब भाई फूड ही नहीं है, तुम फूड को और तोड़ोगे तो क्या मतलब रहेगा? इसलिए वो क्या करता है? इनहिबिट कर देता है। कौन सा hormone? ABSCISSIC ACID. अच्छा, ABSCISSIC ACID क्लोरोप्लास्ट पे मिलेगा क्या? हाँ सर बिल्कुल मिलेगा, गार्ड सेल्स में। ठीक, फिर ये हेल्प करता है वो प्लांट को ताकि वो सर्वाइव कर सके किसमें? स्ट्रेस कंडीशन में। बस ये याद रखना, स्ट्रेस। हाँ, और हम में स्ट्रेस hormone कौन है? कॉर्टिसोल। ठीक, फिर ये प्रमोट करता है सीड की डोरमेंसी को। अब देख ऐसा कौन सा hormone है जो प्रमोट करता है सीड डोरमेंसी? ABSCISSIC ACID. कौन है जो ब्रेक करता है सीड डोरमेंसी? जिब्रेलिक एसिड। ठीक, फिर ये है ना कंट्रोल करेगा डेवलपमेंट, मैच्योरेशन और डोरमेंसी सीड की। सीड की ये तीन चीज़ें याद रखना, डेवलपमेंट को भी कंट्रोल करता है, फिर मैच्योरेशन को भी डेवलप करेगा और डोरमेंसी को भी कौन कंट्रोल करेगा, ABSCISCIS ACID. ठीक, क्लोज करेगा स्टोमेटा को इन वाटर स्ट्रेस कंडीशन। जब पानी की कमी होगी तो भैया स्टोमेटा को क्लोज करेगा। क्यों करना है? अरे चीकू अगर प-, इसको इन्होंने, इन्होंने क्लोज नहीं किया, ABSCISCIS ACID ने अगर क्लोज नहीं किया स्टोमेटा को, तो क्या होगा, जो वाटर का कॉलम है ना सर, वाटर का कॉलम जी का होता है सर, अबे ट्रांसपोर्ट पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है सर, हाँ हाँ थोड़ा थोड़ा पढ़ा सर, वो जाइलम से पानी जाता था, हाँ। तो अगर मान लो ट्र-, एकदम से पानी पूरा उड़ गया या फिर पानी का वो जो वाटर का कॉलम है वो ब्रेक हो गया, तो भैया क्या पूरे बॉडी मतलब प्लांट की बॉडी में पानी सही से सर्कुलेट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो इसलिए स्टोमेटा को क्लोज करता है कब? स्ट्रेस कंडीशन में। अब स्ट्रेस कंडीशन कैसी होगी? अरे बाहर एकदम लथपथ वो गर्मी है, अच्छा गर्मी वाला मई वाला तुम वो सोच लो टाइम, एकदम खूब गर्मी, फोर्टी, फोर्टी फाइव टेम्परेचर है। अच्छा तो उस समय क्या होगा, गर्मी बहुत है, स्टोमेटा एकदम सिकुड़ के बंद होएँगी कि गलती से अगर थोड़ा सा भी स्टोमेटा खुल गया पानी ऐसे चूस लेगा पूरी एटमॉस्फेयर। अच्छा तो वाटर कॉलम ब्रेक हो जाएगा, वाटर कॉलम ब्रेक हो जाएगा तो फिर क्या होगा, पाँच छह समस्या आ जाएगी जीवन में प्लांट के। तो क्लोज करेगा स्टोमेटा को कौन? ABSCISCIS ACID स्ट्रेस कंडीशन में। फिर चौथा महत्वपूर्ण काम क्या करता है ना, ये प्रमोट करता है abscission in stress condition. Stress condition है, अब भैया खाना तो बचा नहीं है तो बोलता है पत्ती फूल से कि तुम भैया गिर जाओ, क्योंकि हमारे पास खुद ही पानी नहीं, खाना पानी नहीं है, दाना पानी नहीं है, हम तुम्हें कैसे दे दें। अच्छा तो वो इससे इसलिए बोलता है कि भैया तुम गिर जाओ। जैसे पतझड़ का टाइम आता है ना, पत्तियाँ पूरी सूख जाती हैं, वो क्या है, उस समय ABSCISCIS ACID सर्कुलेट कर रहा है, वो स्ट्रेस वाली कंडीशन है प्लांट के लिए। अच्छा हाँ, अब ये भाई साहब ये, ये वाला सवाल तुम और सुन के जाओ कि ये देखो, ये ना एक्ट करता है antagonistic to gibberellic acid. Sir antagonistic का होता है? एंटागोनिस्टिक मतलब कुछ नहीं होता, अपोजिट। हाँ, जैसे हमारे में बॉडी में मसल्स होती है ना, एगोनिस्ट एक एंटागोनिस्ट मसल्स होती हैं कि भाई एक रिलैक्स करेगा तो एक एक्सपेंड करेगी, ऐसा कुछ होता है, पढ़ा होगा तुमने लोकोमोशन में। अच्छा, या फिर मसल्स वाले चैप्टर में। तो अब उसमें क्या होता है ना, जिब्रेलिक एसिड जो है वो ब्रेक करता है सीड डोरमेंसी। चीकू यहाँ से डायरेक्ट सवाल तुम्हें मिलेगा। अच्छा अभी मैं एक चीज़ और तुम्हारे लिए लेके आया हूँ, पूरे hormone अपन रिवाइज कर लेंगे, बस वो पाँच पॉइंट्स है। कैसे पाँच पॉइंट दिखाएँगे, सब्र करो, ठीक। तो जिब्रेलिक एसिड क्या करता है, ब्रेक ब्रेक करता है सीड डोरमेंसी को, और ABSCISCIS ACID क्या करता है, प्रमोट करता है सीड डोरमेंसी को। तो चीकू मेरे को एक बात बता, अगर तेरे घर पे कंटेनर में सीड रखी हुई है, वो ग्रोथ नहीं कर रही, तो किस hormone की वजह से नहीं कर रही? ABSCISCIS ACID. और तुमने जैसे ही पानी में उसको डाला या फिर सॉइल में डाला, तो कौन सा hormone है जो ब्रेक करेगा सीड डोरमेंसी को? Gibberellic acid. अच्छा समझ में आ रहा है कि नहीं? अरे आया ना। अब आओ एक चीज, अब थोड़ा सा बता, मैंने क्योंकि एंटागोनिस्टिक बात तुमने छेड़ दी है तो सुनो, एगोनिस्ट और एंटागोनिस्टिक क्या होते हैं hormones. देखो एंटागोनिस्टिक तो तुम समझ ही गए, अपोजिट। अब अच्छा मेरे को एक बात बता, hormone अपोजिट होते हैं या फिर उनका वो क्या बोले काम, रोल? तो ये, ये चीज़ याद रखना कि एब्सिशन में। तो भैया एब्सिशन की बात चल रही है, एब्सिशन मतलब वो गिरा देना <laughs> गिरा देना, ठीक। तो ऑक्सिन भी क्या कराता था? एब्सिशन। और इथाइलिन तो भैया गैसियस hormone है, जल्दी जल्दी पकाएगा और गिराएगा। अरे याद आ रहा है कि नहीं, ऑक्सिन में बताया था प्रमोट करता है एब्सिशन। हाँ हाँ सर याद आ रहा है, बिल्कुल याद आ रहा है, लीफ फ्रूट एंड फ्लावर की। ऐसे ही इथाइलिन तो भैया प्रमोट एब्सिशन करने के लिए ही आया है ताकि जल्दी पके और गिर जाए। अच्छा तो ये दोनों कैसे हो गए? एगोनिस्ट। एगोनिस्ट मतलब इनका रोल क्या हो गया चीकू? सिमिलर। याद आया? अरे एगो एगोनिस्ट मतलब रोल सिमिलर, एंटागोनिस्टिक मतलब रोल डिफरेंट, ठीक। अब भाई साहब यहाँ से उसने सवाल पूछा नीट में, अच्छा इनसे नहीं पूछा, इनसे भी पूछा है, लेकिन ये थोड़ा पक्का पक्का है, पक्का पक्का मतलब 21 में पूछा था, 2021 में। अच्छा तो जिब्रेलिक एसिड और ABSCISSIC ACID, सीड डोरमेंसी की उसने बात करी थी। अब भैया ये तो तुम्हें याद ही हो गया होगा, ABSCISSIC ACID क्या करता है? प्रमोट करता है सीड डोरमेंसी। जिब्रेलिक एसिड कैसा है सर? जैसे ही पानी में सीड चली गई फटाफट जिब्रेलिक एसिड निकलेगा और क्या बोलेगा, चो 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 चो, तुम्हें क्या बनाना, पेड़ बनाना है। उसको मतलब पूरी याददाश्त उसकी कौन वापस करता है? जिब्रेलिक एसिड। और सीड डोरमेंसी को क्या करता है? ब्रेक करता है। तो भैया याद रखना, ABSCISSIC ACID और जिब्रेलिक एसिड सीड डोरमेंसी को क्या करते हैं? मतलब अपोजिट काम करते हैं। अपोजिट मतलब ABSCISSIC ACID प्रमोट करता है सीड डोरमेंसी, जिब्रेलिक एसिड मतलब बेकार आदमी है, वो तोड़ देता है वो, लेकिन जरूरी भी है तोड़ना। तो ये दोनों कैसे हो गए? एंटागोनिस्टिक और एगोनिस्टिक तो है नहीं, ठीक। अब बात याद रखना भैया एक आखिरी, ऑक्सिन और इथाइलिन की। तो भैया जब मैंने तुम्हें बताया भी था, इक्कीस में सवाल पूछा था और उन्नीस में भी पूछा था, नाइनटीन में भी, ट्वेंटी वन में भी, कि पाइनएप्पल में फ्लावरिंग कौन कराता है? ऑक्सिन और इथाइलिन दोनों। तो ये क्या हो गए? एगोनिस्ट, ठीक। इतनी सी चीज़ थी, आशा कर रहे हैं तुम्हें ये चीज़ समझ में आई होगी। अगर ये चीज़ समझ में, इसको अलग से लिख लेना क्योंकि यहाँ से ही तुम्हें सवाल मिलेगा जब भी तुम प्री, प्रीवियस ईयर लगाओगे तो। और इतने इतने से पॉइंट से तुम्हारे पूरा चैप्टर हिल जाएगा। अच्छा एक क्वेश्चन मैं मैं बता देता हूँ, एक क्वेश्चन देखते हैं तुम दे पा, कर पाते हो या नहीं। चलो हो जाओ शुरू। उसने बोला which of the following break seed dormancy. Sir seed की डोरमेंसी को तोड़ना है। हाँ सर देखो सबसे पहले बच्चा के आंसर लगाएगा जिब्रेलिक एसिड, बिल्कुल लगाएगा। फिर अगर कोई थोड़ा और दिमाग वाला आदमी है तो वो बोलेगा कि भैया इथाइलिन भी तो क्या करता है, सीड डोरमेंसी को तोड़ता है। आपने बताया है, कहाँ बताया है? सीड डोरमेंसी को ब्रेक करता है किसमें? अबे याद करो यार, पीनट में सीड डोरमेंसी को तोड़ेगा। और पोटैटो ट्यूबर में कौन सी डोरमेंसी तोड़ता था? बड डोरमेंसी। याद आ रहा है या नहीं? हाँ। अब थोड़ा और दिमाग वाला जो होगा तो वो साइटोकाइनिन भी सोच सकता है। क्यों साइटोकाइनिन क्यों सोच सकता है? भैया वहाँ पे भी हमने बताया है कि सीड डोरमेंसी को तोड़ने के लिए कौन प्रमोट करेगा? साइटोकाइनिन। अब तुम्हें देखो सवाल अगर ये आ गया और उसने चौथा ऑप्शन दे दिया ऑल ऑफ दीस, तो तुम्हें क्या कौन सा आंसर लगाना है चीकू? आंसर क्या लगाओगे? फोर्थ। अगर ये चारों साथ में है, है ना, ये तीनों अगर साथ में है और ऑल ऑफ दीस का ऑप्शन है तो फोर्थ लगाना। और अगर ऑल ऑफ दीस नहीं है, ऑक्सीजन वगैरह है, तो तुम्हें बेस्ट ऑप्शन चूज करना, तुम क्या लगाओगे? जिब्रेलिक एसिड, ठीक। और अगर मान लो उसने लिख दिया कि सीड डोरमेंसी पीनट में कौन तोड़ता है, हाँ, तो तुम्हें क्या लगाना है चीकू? इथाइलिन। ये सब पता, ये यही तो तुम्हें भाई नीट में एग्जाम में देखते हैं कि तुम्हारी कॉन्शियसनेस कितनी है। अब बच्चा जो होगा ना, जो, जो नॉर्मली पढ़ के गया होगा, वो फटाफट जिब्रेलिक एसिड पे गोला भर देगा।
मेरे जैसा। और फिर घर पे आके बोलेगा कि यार जी आगे लगे आंसर एनसीईआरटी में तो जाइए भैया, उसने लिखा है seed dormancy all of these के साथ, तो आंसर ऑल ऑफ these जाएगा। और अगर ऑल ऑफ these नहीं है और कोई है तो हमें बेस्ट ऑप्शन चूज करना रहता है। समझा कि नहीं? अच्छा, ये अच्छे सवाल तुम्हें मिलेंगे प्रीवियस ईयर जब तुम लगाओगे। और बस आधा चैप्टर तो ख़त्म हो चुका है <laughs> मतलब फाइटो hormones पूरे देख लिए। अब आप मस्ती से पूरा एनसीईआरटी को पढ़ो, रिवीजन लो, फिर अपन मिलते हैं बहुत जल्द। तब तक के लिए मस्ती से पढ़ो बिना किसी समस्या के। और बता, लाइफ में स्ट्रगल तो देखना पड़ता है, तुम रोओगे भी, हंसोगे भी, और कभी-कभी होगा कि रोना बहुत आएगा, तो अकेले में रोना, दुनिया को मत दिखाना, क्योंकि दुनिया को दिखाओगे ना दुनिया चिढ़ाएगी। कोई किसी का नहीं है चीकू, बस मस्ती से पढ़ते जाओ। All the very very best, bye bye.
Are you all my personal dream? Everything you know.